आपका ट्रेड इस चान में दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे इंट्राडेकी स्ट्राडिगी आज का जो ट्रेड होने वाली है वो लाइव ट्रेड होने वाली है लेकिन मेरे कुछ सब्सक्राइबर से दोस्तों उनको कुछ सवाल से दोस्तों जैसी कि ओलो का ट्रेडिंग व्यू यूज करते है चार्ट अनलेस के लिए और पोजिशन बनाते है अपने जो भी अप्लिकेशन यूज करते हो तो उनको दिक्कत क्या आती है ट्रेडिंग से स्टॉक सिलेट कीजिए या आप एडलवाइस के अप्लिकेशन से स्टॉक सिलेट कीजिए उससे कोई फरक नहीं पढ़ता फरक पढ़ता है दोस्तों कि आपको इंट्रेट पॉइंट कम लेनी है ट्रेडिंग व्यू में जो ब्रेकाउट होगा वो डिफरंट होगा और जिर फर ट्रेडिंग व्यू जो आपको स्टोप लॉस देते है जो टागे देत है वहीँ फॉलो कीजिए और उस हिसाब से स्ट्रेडज को फॉलो कीजिए और जो लोग पत्रेडिंग ज्यों यूदि करते हैं वो लोग डारेकली अपने application में trade करते हैं वो वहाँ पर चार्ट analysis कीजें तो आपको confusion नहीं होगा यह मुझे शुरुवात में दिक्कत आई थी दोस्तों क्योंकि ट्रेडिंग में breakout हो जल्दी मिल जाता है और वहाँ पर जो target होता है वह जल्दी आची हो जाता है लेक लेकिन confusion ना हो इसलिए आप एक ट्रेडिंग यूज कीजिए नहीं तो application यूज कीजिए जहाँ पर आप ट्रेड लो और अपना जो target है वह अचीव करते हैं तो आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं कि आपको कैसे करना है एडल वाइस में जो stock selection है 0.00 वाले open is equal to high या open is equal to low हम लोग अभी देख लेते हैं दोस्तों दोस्तों आप right and side बेश सकते हो मैं एडल वाइस का जो application है वो use ही है दोस्तों यहाँ पर आपको दिक्कत नहीं आएगी क्योंकि जो stocks open is equal to high या low होंगे वह वहाँ पर दिखेंगे तो आपको क्या करना दोस दोस्तों उनका screener करके option है screener में जाने के बाद दोस्तों आपको नीचे side scroll down करना है अब जब नीचे आप scroll down करोगे दोस्तों तो वहाँ पर आपको option दिखेंगे open is equal to high या open is equal to low इन मैसे हम लोगा stocks करेंगे और वही stocks हम लोग यहाँ पर add करेंगे इसका benefit क्या होता है दोस्त stocks मिलते हैं 920 तक जहाँ पर आप अपना profit ज्यादा कमा सकते हो विट राइट स्टॉक दोस्तों तो ऐसे में यूज करता हूं एडल वाइस का जो application है stock solution के लिए दोस्तों आज के इस वीडियो में जो ट्रेड ली थी वह ली थी आइसी आइसी ए बैंक में अगर ज्यादा करक थी तागेट क्या रखना था दोस्तों तो यहां पर stock open हुआ है point 00 के category में आता है और साथ में दोस्तों यह है पहले five minutes की candle धैन से जुने दोस्तों आपको कुछ भी doubts होते हैं इस वीडियो में आपको सारे doubts निकल जाएंगे मैं आपको एकदम slowly बताने वाला हूं कि आपको strategy क यूज करने कहां पर आपको चीज़े अवाइड करनी है ठीक है तो यहां पर दिए कि मैंने पहले five minutes candle यहां पर नाप ली है और वो point 69 है mostly point one point five की नीचे जो candle होती है उनी शेर्स में हम लोग trade करना पसंद करते हैं और one point five की ओपर कोई candle बनती है पहले five minutes वाली तो हम लोग व उपर के सैड में जो है टार्गेट लगा देंगे ठीक है टार्गेट क्या वगर उसको देखें यहां पर टार्गेट होगा point seven की साब से eight one three कि नीचे ये stop loss और उपर ये टार्गेट ठीक है ये हो गया सेट आपका काम हो गया वहाँ पर इंट्री आप कब लोगे यहां पर देखें ब्रेक आउट के बाद आराउंड eight zero eight के आसपास वहाँ पर अपनी पोजिशन बनाऊँगे नीचे के साइड stop loss उपर के साइड टार्गेट रगा के आप वहाँ पर इंट्री बनाऊँगे और दोस्तों देखिए मैंने आपको कली बताया जार्या करके आप questions करते अचीव नहीं करता कुछ पॉइंट्स वहाँ पर मिलने के बाद यूटन देते रहा तो यहाँ पर आप देख सेकते हो आईसे एसी बैंक ने यहाँ पर हाई बनाया था आट सो बारा पॉइंट चार बाद में वापिस थोड़ असा नीचे आया वापिस यहाँ पर आया आट को क्या करना रोश जब मैंने यहाँ पर पॉइंट बनाया थी अराउंड एट जिरो एट की आसपास तो मैंने कल के वीडियो में आपको बताया था आपको वन परसंट का जो टार्गेट है उसके साथ में दो सो पॉइंट फाइट यहाँ पर लगा के रखना है तो यह जो ल एग्जिट लेने का और मैंने इसी लाइन के आसपास मैंने एग्जिट ले लिया वी तो प्रॉफिट अभी यहाँ पर आप बोलोगे दोस्तों कि टार्गेट अच्छी हो नहीं हुआ तो मैं आपको बूलूंगा स्टॉप्लस भी वहाँ पर हिट नहीं हुआ आप वहाँ प्रॉफिट में तो जाए भी शक्ति होँ प्रॉफिट में एसित लेने से अच्छा है ना दोस्तों कि आप वहाँ पे श्टॉप्लर सब्लों आपना वुक करें सब्सक्राइब करता है तो हमें समझ जाना चाहिए रोस्तों कि स्टॉक यहाँ पर जो है स्ट्रगल करने वाला है और हम लोग क्वाइंट फाइग्जिट ले सकते हैं दोस्तों तो मैंने ऐसे ही किया रोस्तों पॉइंट फाइगेट के यहाँ पर एक्जिट लिया मेरा प्रॉफिट कम हुआ दो लेकिन लॉस्त नहीं हुआ तो यहां पर दिखांगा दोस्तों यह जो है यह ओवरॉल प्रॉफिट तो मेरा दूस्ते कोई स्टाटिदी की वज़े से दोस्तों मैं आपको ओर्डर में कीटे दोस्तों यह मैंने एक अलग स्टाटेजी यूज की थी आज स्ट्राइक यह मार्केट में बजट डेके दिन और यह वर्काउट हुई है तो जल्दी दोस्तों इस स्टाटेजी का भी लाइव वीडियो में आपके लिए लाने वाला हूँ मेरे चैनल पर तो जितना हो लिए लिक करो करें मेरे इन वीडियो को मुझे उतना मोटिवेशन मिलेगा ऐसे नए नए वीडियो हर रोज आपके लिए लिए लाने के लिए दोस्तों कर दोस्तों इसे कि लिए खेसे झाल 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 झाल